हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में देखिए बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा बॉर्डर डिज़ाइन है, lady bug design, बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन। यहाँ पे मैंने sweater में बॉर्डर की तरह बनाया है। आप चाहिए तो इसे पूरे sweater में भी बना सकती हैं। तीन या पाँच सिलाइयों के गैप के बाद फिर इसी डिज़ाइन को रिपीट करिए तो यही डिज़ाइन आपके sweater में बन के आएगी। तो आप sweater में बनाइए, जैकेट पे बनाइए, कार्डिगन, बेबी कैप कहीं भी बनाइए, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है। तो आइए हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। तो देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें ट्वेल्व ट्वेल्व फंदे लिए हैं और जब ट्वेल्व ट्वेल्व के मल्टीपल फंदे लिए हैं तो हर दो डिज़ाइन के बीच में सिर्फ हमारा एक फंदे का ही गैप आया है। तो आइए इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें ट्वेल्व ट्वेल्व के मल्टीपल फंदे चाहिए और उसमें प्लस वन कर दें तो ये डिज़ाइन बिल्कुल सेट हो जाएगी। और यहाँ पे हमने ट्वेल्व के multiple forty eight plus one, forty nine फंदों में मैं ये डिज़ाइन बना करके आपको दिखाती हूँ। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप फंदे डालिए और अपने हिसाब से आप बॉर्डर बनाइए। और बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ पे मैंने फोर रो चार सिलाइयाँ वाइट कलर से बनाई हैं और इसके बाद अब हमारी रो वन स्टार्ट होगी। और देखिए रो वन में सबसे पहले हमारा जो बेस कलर है वन हम वाइट से करेंगे, वन ब्लैक, अब वाइट कलर से वन टू थ्री फंदे वाइट, वन रेड, वन हमारा ब्लैक, वन हम रेड से करेंगे। अब वाइट कलर से वन टू थ्री फंदे वाइट, वन ब्लैक और वन हमारा वाइट। तो ये देखिए एक डिज़ाइन हो गई। इस पहले वाले वाइट जो हमारा एक्स्ट्रा है इसे छोड़ देंगे। वन ब्लैक से लेकर वन वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये हमारी रो नंबर टू, जिसमें वन टू हमारे वाइट से, वन ब्लैक, वन वाइट और अब यहाँ पे हमारा रेड कलर आएगा। वन टू फंदे रेड और इस बीच वाले ब्लैक को वन ब्लैक करेंगे, वन टू वाइट, सॉरी ये टू हमारे रेड से हो गए, टू रेड के बाद वन वाइट, वन ब्लैक, वन, टू हमारे वाइट से। तो इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे, वन वाइट से लेकर टू वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए रो नंबर थ्री जिसमें वन टू थ्री फंदे वाइट और अब यहाँ पे हमारा रेड कलर आएगा। वन टू थ्री फंदे रेड, इस बीच वाले ब्लैक को वन हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा रेड कलर से वन टू थ्री फंदे रेड, वन टू थ्री हमारे वाइट से। अब इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे, टू वाइट से लेकर इस थ्री वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए जब मैंने इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो इस दो डिज़ाइन के बीच में अब यहाँ फाइव फंदे हमारे वाइट कलर से हो जाएंगे। और देखिए रो फोर में सबसे पहले वन हम वाइट से करेंगे और वन वाइट के बाद वन हमारा ब्लैक, इस वाइट को वन वाइट और अब हमारा रेड कलर आएगा। One red, one black, one red, इस बीच वाले ब्लैक को वन हम ब्लैक करेंगे, one red, one black, one red, one हमारा वाइट, वन ब्लैक, फिर वन वाइट। तो इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे, वन ब्लैक से लेकर वन वाइट तक की डिज़ाइन हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करनी है। ये देखिए रो नंबर फाइव जिसमें वन टू हमारे वाइट से हो गए, वन ब्लैक और अब हमारा यहाँ पे red colour, one two three फंदे रेड, इस बीच वाले ब्लैक को वन ब्लैक करेंगे, वन टू और ये देखिए थ्री फंदे रेड के बाद वन हम ब्लैक से करेंगे और अब यहाँ पे हमारा वाइट कलर आएगा। तो वन टू हमारे वाइट से।
तो ये एक डिज़ाइन है, पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे, वन वाइट से लेकर टू वाइट तक की डिज़ाइन हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करनी है। और ये हमारी रो नंबर सिक्स, जिसमें वन टू थ्री फंदे वाइट, अब रेड कलर से वन टू थ्री फंदे रेड, इस बीच वाले ब्लैक को हर बार हमें ब्लैक कलर से ही बनाना है। तो one black, one two three फंदे रेड, अब वाइट कलर से वन टू थ्री हमारे वाइट से। तो इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे, टू वाइट से लेकर थ्री वाइट तक की डिज़ाइन हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करनी है। ये हमारी रो सेवन, जिसमें इस थ्री वाइट को हम वाइट से ही बनाएंगे। वन टू थ्री फंदे वाइट, और अब यहाँ पे हमारा ब्लैक कलर आएगा। One two three four five six seven फंदे ब्लैक, अब वाइट कलर से वन टू थ्री हमारे वाइट से। अब इस पहले वाइट को छोड़ देंगे, टू वाइट से लेकर इस थ्री वाइट तक की डिज़ाइन हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करनी है। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को फिर रिपीट किया है तो स्टार्टिंग में सिर्फ थ्री फंदे वाइट के हैं, उसके बाद सेवन फंदे ब्लैक हैं, फाइव वाइट, फिर seven black, five white, seven black, five white, और रो की लास्ट में सिर्फ थ्री फंदे ही वाइट के हैं। तो इस तरह से ये हमारी रो सेवन तक डिज़ाइन बन गई है। ये हमारी रो नंबर एट, जिसमें वन टू फंदे वाइट, वन ब्लैक, वन वाइट, अब हमारा ब्लैक कलर से one two three four five हमारे ब्लैक से, one white, one black, one two फंदे वाइट। अब इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे, वन वाइट से लेकर इस टू वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नंबर नाइन, इसमें सबसे पहले वन हम वाइट से करेंगे, वन ब्लैक, वन, टू, थ्री फंदे white, one, two, three black, one, two, three white, one black और वन हमारा वाइट। अब इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे। वन ब्लैक से लेकर वन वाइट तक की डिज़ाइन हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करनी है। ये देखिए रो टेन में वन, टू, थ्री, फोर हमारे वाइट से हो गए, one black, one white, one black, one white, one black, one, two, three, four हमारे वाइट से। तो वन ब्लैक वन वाइट किया तो देखिए वन, टू, थ्री, तीन बार एक एक फंदे ब्लैक के आए हैं। अब हम इस पहले वाले वाइट को छोड़ करके थ्री वाइट से लेकर फोर वाइट तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए जब मैंने फिर इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो इस दो डिज़ाइन के बीच में अब हमारे यहाँ पे सेवन फंदे वाइट कलर से हो गए हैं। देखिए हर बार। और ये हमारी रो इलेवन जिसमें वन, टू, थ्री फंदे white, one black, one, two white. इस बीच वाले ब्लैक को वन हम ब्लैक करेंगे, वन, टू फंदे white, one black, one, two, three हमारे वाइट से। अब इस पहले वाले वाइट को छोड़ देंगे। टू वाइट से लेकर इस थ्री वाइट तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए इलेवन रो में मेरी ये बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन बन के तैयार हो गई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.